ओम शांति। आज 21 अप्रैल 2024 है और आज के अव्यक्त इशारों में बाबा हमारे अंदर जो हमारा एक गुण है, जो सतयुग से लेकर के संगम तक चलता है, यूँ तो आत्मा के सारे ही गुण हैं, लेकिन इस गुण की सबसे ज़्यादा दुनिया को इस समय आवश्यकता है और यही सतयुग का आधार है, वो है स्नेह। इस स्नेह ने ही हमें बाबा का बनाया और ये स्नेह ही हमें सबका बनाता है। और कैसे इस स्नेह के आधार पर न केवल हम संस्कार मिलन की रास कर सकते हैं, लेकिन अपना ऊंच पद भी निर्धारित कर सकते हैं। आइए जानते हैं आज के बाबा के अव्यक्त इशारों से। बाप दादा बच्चों को विश्व महाराजन बनाने की पढ़ाई पढ़ाते हैं। विश्व महाराजन बनने वाले सर्व के स्नेही होंगे। जैसे बाप सर्व के स्नेही और सर्व उनके स्नेही हैं, ऐसे एक एक के अंदर से उनके प्रति स्नेह के फूल बरसेंगे। जब स्नेह के फूल यहाँ बरसेंगे, तब जड़ चित्रों पर भी फूल बरसेंगे। तो लक्ष्य रखो कि सर्व के स्नेह के पुष्प पात्र बने। स्नेह मिलेगा सहयोग देने से। बाबा हम सभी को राजयोग की शिक्षा देते हैं। ये प्रजा योग नहीं है। लक्ष्य बाबा हमें यही देते हैं और हम भी धारण करते हैं कि हमें महाराजा महारानी बनना है। सिर्फ राजा रानी भी नहीं, सतयुग के महाराजा महारानी, त्रेता के भी नहीं। तो इतना ऊंच लक्ष्य हमने रखा है तो उतने ही ऊंच लक्षण भी होने चाहिए। कैसे पता पड़े इस समय संगम पर कि कौन सी आत्मा कितना ऊंच पद पाने वाली है? भले ही रिजल्ट अनाउंस नहीं हुआ, लेकिन रिजल्ट फिर भी हम अपनी दिव्य बुद्धि से हर आत्मा अपना समझ सकती है और दूसरे को देख करके भी समझ में आता है। भले ही माया बहुत प्रबल है और अंत समय पर बहुत ऊपर नीचे होगा, लेकिन फिर भी जो एक संस्कार विश्व महाराजन बनने वाली आत्माओं में बहुत स्पष्ट दिखाई देगा, वो है कि वो सर्व के स्नेही होंगे।
नेचुरली जैसे राजा रानी पूरी प्रजा के लिए माता पिता समान होते हैं, तो जैसा माता पिता का स्नेह अपने बच्चों से होता है वैसे ही प्रजा से होगा। और इस समय वो आत्मा उतने ही स्नेह के संस्कार धारण किए हुए होगी। रिजल्ट अंत में अनाउंस होगा, लेकिन संस्कार अंत में धारण नहीं करना। संस्कार तो हमें अभी धारण करना है। तो चाहे कैसी भी आत्मा हो, किसी भी क्वालिटी के संस्कारों वाली क्यों ना हो, जो आत्माएं दास दासी क्वालिटी की होंगी वो भी अभी संपर्क में आएंगी। उनके संस्कार तो होंगे अलग-अलग प्रकार के, लेकिन विश्व महाराजा बनने वाली आत्मा जो राजयोग कर रही है वो उनके प्रति भी स्नेह का व्यवहार रखेगी, शिक्षा देगी लेकिन स्नेह से देगी। जैसे कि जड़ होती है, तना होता है, जड़ और तना कभी भी पत्तों में भेदभाव नहीं करते। अगर उन्हें कुछ भी देना है तो पत्ते पत्ते को समान देना है, क्योंकि वो फाउंडेशन है। ऐसे ही इस समय संगम के फाउंडेशन और भविष्य में सतयुग के फाउंडेशन बनने वाली आत्माएं, इस समय उनके अंदर जो कॉमन क्वालिटी दिखाई देगी वो है सर्व के प्रति स्नेह। तो जैसे बाबा ने हमें स्नेह स्नेह से परिवर्तन किया, ऐसे हम भी सबको ये स्नेह से ही परिवर्तन करें। और बाबा ने आज स्नेह देने का अर्थ बताया, सर्व को सहयोग देना। जिस आत्मा को ऊंचा उठाने के लिए जो चीज़ चाहिए वो उसको देना, ये है सहयोग। हर एक को समान सहयोग भी नहीं हो सकता। सहयोग अपने आप में बहुत बड़ी सब्जेक्ट है जिस पे बाबा समय प्रति समय हमें बताते रहते हैं। फिर कभी जानेंगे इसकी डिटेल्स। ओम शांति।